पिछले दो वर्सों से इस तरह के जागरूपता कारिक्रमों का हिस्सा होने के नाते मुझे इस तरह के उचित मुद्दे पर बात करने और हमारे लोगों को इसके बारे में बात करने का यह शांदार अवसर दिया गया है इसलिए मैं इमानदारी से आप सब के सहयों की उमीद करती हूँ और आशा करती हूँ कि हर कोई मुझे धैरी से सुनेगा अब वर्षा जल संचियन नामक विशय पर आ रहे हैं भले ही यह पानी को बचाने के लिए एक महतुपूर तकनीक है फिर भी हमारी आबादी के अधिकान श्लोग इस बात से अवगत नहीं है कि यह कैसे और किस प्रकार किया जाता है और किस तरीके से हम इसका लाभ उठा सकते हैं यदि मैं सरल शब्दों में वर्षा जल संचियन की प्रक्रिया को समझाओं तो मैं कहूंगी कि यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें घरेलू, क्रिशी, व्यावसाइक, उपियों के लिए वर्षा जल एकत्र करना और भंडारड करना शामिल है तेजी से बदलते महोल के साथ आबादी का विकास और वैश्विक तापमान में व्रिद्धी के कारड़ दुनिया भर के देशों को पानी की बड़ी कमी का सामना करना पड़ रहा है जल स्तर में धीरे धीरे होती कमी चिंता का एक गंभीर कारड है जो कि ना केवल इसलिए है कि यह पानी के संकट के स्थिति को जन्म देती है बलकि मुख्यत तटी ये छेत्रों में भी यह लवडता में असंतुलन पैदा करती है शीक्र ओद्योगी करण और रासाइनिक उत्पादन के विभिन जल निकायों में डंपिंग जैसे की जील नदियां आदिप्रदूशड के अत्यदिक स्तर के कारण है यह वास्तों में एक वैश्विक घटना है और इसके ततकाल समाधान की आवस्यक्ता है हमारे ग्रह पर ताजा पानी की आपूर्टी समवर्धित नहीं हो सकती इसलिए एक वैज्ञानिक समाधान की तलाश की जानी चाहिए और ऐसा ही एक समाधान है वर्षा जल संचेयन संकट की ऐसी स्थिति को नियंत्रित करने के लिए वर्षा जल संचेयन एक आर्थिक और आसान तरीका है जैसे जैसे लोग पर्यावरण के प्रती जागरूख होते जा रहे हैं वर्षा जल संचेयन की विधी विशाल गती प्राप्त कर रही है जिसे पर्यावरण संरच्छड और उचित प्राकरतिक संसाधनों का उप्योग संभव है पाड़ी का गिरता स्तर बड़े पैमाने पर फैला हुआ है और शहरी छेत्रों में बहुत से लोग बोतल बंद पानी पर निर्भरता चाहते हैं जुनना तो बजट के अनुकूल है और नहीं भरोसे मन्द है वर्षा जल संचेयन तकनीक को विक्सित करने का महत्व संचेप में बता रही हूँ एकत्रित किया गया बारिश का पानी अक्सर क्रिशी गत्विधियों के लिए उप्योग किया जाता है सूखे की स्थिती से छुटकारा पाने में पर्यावरण की मदद की जा सकती है पशुओं को खिलाने के लिए पानी की आवश्यक्ता को पूरा किया जा सकता है भूमिगत पानी की मात्रा को बढ़ाया जा सकता है गटर, नाली या किसी भी अन्यकारण से बहने वाले पानी को बरबाद होने से रोखा जा सकता है और किसी भी रूप में जल निकायों को नुकसान पहुचाने से बचाया जा सकता है पानी की मात्रा में वृद्धी हो सकती है और मिट्टी का छरड होने से बचा जा सकता है सामान्य सडकों और गहन सडकों पर जल प्रवेश को रोका जा सकता है और बाढ के खत्रे से घरों को सुरच्छित बनाया जा सकता है अंत में मैं यही कहना चाहूंगी कि प्रकृतिके प्रती जो हमारी शत्रुता पूर्ड द्रिष्टिकोड है जिससे जल निकायों में प्रदुषड हो गया जिसका रड़ वे पीने व अन्नी उप्योगों के लिए अयोगे बन गया भगवान ने हमें प्रकृतिक धन उपहार में दिया है लेकिन मनुष इसका उचित उप्योग करने में सच्छम नहीं है और दुर्भाग्य से इनका निर्माड कार्यशालाओं में भी नहीं किया जा सकता है वर्तमान में दुनिया के कई देशों को पानी की कमी का सामना करना पड़ रहा है और इसलिए उनके अस्तित्व के लिए इस वर्षा जल संचेन तक्नीक का सहारा लिया जा रहा है इसलिए मैं आप सभी को इस मुद्दे की गंभीरता का एहसास करने और सक्रिय उपायों को अपना कर इसे दूर करने के लिए अनुरोध करती हूँ बस मुझे आप सबसे वर्षा जल संचेन को ले करके यही कहना था धन्यवाद प्रस्ट्प्टर्राशब प्रस्ट्राशना अनुरर्णार में रहा है इसे खाए सुथ्या बार्श्ते में इज्ड़िपल देखशना प्रषा जानुरी नुर्पीरता काल्यों प्रिक्स्तरिय बालग्स कर दो दोल आजे